Roshan Bhav में इसी तरह कथा और कहानियों का सिलसिला जारी है। आज की बात करें तो हम आपको बताना चाहते हैं कि एक सेठ होता है और वह किस तरह से अपनी सात पीढ़ियों तक का लेखा जोखा तैयार करवाता है। लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसके बाद जो भी धन संपत्ति है तो वह आठवीं पीढ़ी के पास नहीं पहुंचेगी, वह समाप्त हो जाएगी, तो उसे चिंता सताने लगती है। और किस तरह से एक साधु, एक संत इस चिंता का निवारण करते हैं, इसी के विषय में बताने का इस कथा के माध्यम से प्रयास है। तो आइए शुरू करते हैं कथा कहानी। सबसे पहले देखते हैं कि किस तरह से एक सेठ होता है जो कि संपन्न है, हर तरह की धन संपत्ति उसके पास है, लेकिन फिर भी वह चिंतित रहता है।
एक नगर सेठ अपार संपदा का स्वामी था। एक दिन उसे अपनी संपत्ति के मूल्य निर्धारण की इच्छा हुई तो लेखा अधिकारी को बुलाकर आदेश दिया कि मेरी पूरी संपूर्ण संपत्ति का ब्यौरा दीजिए। सप्ताह भर बाद लेखाधिकारी ब्यौरा लेकर सेठ की सेवा में उपस्थित हुआ और बताया, सेठ जी, मोटे तौर पर कहूँ तो आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आपकी सात पीढ़ी बिना कुछ किए धरे आनंद भोग सकती है। सेठ जी को यह चिंता हो गई कि इसका मतलब यह हुआ कि सात पीढ़ी तो आराम से खा सकती हैं, पर आठवीं पीढ़ी आठवीं पीढ़ी क्या करेगी? आठवीं पीढ़ी भूखी मरेगी। चिंता और तनाव में भूख भाग चुकी थी। कुछ ही दिनों में कृशकाय हो गए। सेठानी ने उन्हें किसी संत के पास जाने का परामर्श दे दिया। सेठ सीधा संत समागम में पहुँचा और कहा कि कृपया कोई उपाय बताएँ कि मेरे पास और संपत्ति आए और अगली पीढ़ी भूखी ना मरे। संत ने समस्या समझी और कहा, इसका तो हल बड़ा आसान है। बस्ती के अंतिम छोर पर एक बुढ़िया रहती है, एकदम कंगाल है। उसके ना कोई कमाने वाला है और ना ही वह इसमें समर्थ है। उसे मात्र आधा किलो आटा दान दे आओ। अगर वह दान स्वीकार कर ले तो इतना धन उपार्जित हो जाएगा कि तुम्हारी समस्त मनोकामना पूर्ण हो जाए। सेठ को बड़ा आसान उपाय मिल गया था। उसे सब्र कहाँ था। घर पहुंचकर सेवक के साथ एक क्विंटल भर आटा लेकर पहुँच गया बुढ़िया की झोंपड़ी में। बुढ़िया माँ ने कहा, बेटा, आटा तो मेरे पास है, मुझे नहीं चाहिए। सेठ ने कहा, फिर भी रख लीजिए। बूढ़ी माँ ने आग्रह स्वीकार नहीं किया। तो वह बोला अच्छा क्विंटल नहीं तो आधा किलो रख लीजिए। बूढ़ी माँ ने कहा, आज खाने के लिए जरूरी आधा किलो आटा मेरे पास है। सेठ ने कहा तो कल के लिए रख लीजिए। बूढ़ी माँ ने कहा, कल की चिंता आज क्यों करूँ, जैसे हमेशा प्रबंध होता है कल भी हो जाएगा। यह जवाब सुनकर सेठ की आँखें खुल गई। एक गरीब बुढ़िया को इतना विश्वास है, उसके पास कोई करने वाला भी नहीं है, लेकिन वह आज को छोड़कर कल की चिंता नहीं कर रही है। सेठ ने समझा कि मेरे पास अथाह धन सामग्री होते हुए भी मुझे आठवीं पीढ़ी की चिंता हो रही है, चिंता में घुल रहा हूँ। मेरी चिंता का कारण अभाव नहीं बल्कि वह है जो मेरी सोच है। इसलिए कल की चिंता नहीं, सिर्फ़ आज पर निर्भर करें।
तो उम्मीद है कि इस कहानी से, इस कथा से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। निचोड़ यही है कि आज में जीना सीखें। जो आज आपके पास है वह कल दोबारा नहीं आएगा, क्योंकि जो समय बीत गया वह बीत गया। उम्मीद है यह कहानी आपको पसंद आई होगी और ऐसी ही कथा कहानियों को सुनने के लिए आप देखते रहिए Roshan Bhav और सब्सक्राइब कीजिएगा Roshan Bhav को और बेल आइकन दबाइए और आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहेगा। जय श्री राम।